Exam India unit of Azad group application के माध्यम से तैयारी करने वाले सभी छात्र Laptop और Desktop के माध्यम से तैयारी कैसे करेंगे, कैसे अपने Online Batch को Laptop और Desktop में भी चला सकते हैं, इसको लेकर पूरी जानकारी मैं इस पूरे सेशन में दूँगा। तो आप सभी समग्रता से पूरी व्यवस्थित तरीके से चीज़ों को समझते जाइएगा और जो चीज़ मैं नोट डाउन करने के लिए कहूँ उसे नोट डाउन भी करिएगा। तो आप सभी exam India unit of Azad group इसके एप्लीकेशन के माध्यम से आप Online Batch की तैयारी कर रहे हैं, आप Laptop और Desktop में भी आप पूरे पूरे बैच को चला सकते हैं, क्लासेस कर सकते हैं। अब इसकी क्या प्रक्रिया है समझिए। तो सबसे पहले आपको आ, आ, अपने Laptop में जाना है या Desktop में जाना है, वहाँ पर गूगल खोल लेना। आप देख रहे हैं ये गूगल का पेज है, तो यहाँ पर आपको सर्च करना है। मैं आपको आ, ये लिंक बता रहा हूँ, लिख लीजिए इसको web dot class plus app dot com. इसको आप सर्च करेंगे, देखिए ये आपको लिखा हुआ ना W E B web dot class plus app dot com, इसे लिख लीजिए। इसको आपको टाइप करना है web dot class plus app dot com. बार बार मैं इसे कह रहा हूं, आप सभी को इसको क्या करना है, ये आप देख सकते हैं ये वाला सेक्शन जितना भी मैं आपको यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ, इसको क्या करना है, आपको सर्च करना है सर्च इंजन पे। जब आप इसे सर्च करेंगे और इसको इंटर करेंगे, ठीक है, इंटर करने के बाद आप पाएंगे कि ये आपका पूरा का पूरा एक सेक्शन खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे दो चीजें मांग रहा है, एक ऑर्गेनाइजेशन कोड मांग रहा है, दूसरा मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर वही होगा जिस मोबाइल नंबर से आप अपने मोबाइल पे एप्लीकेशन के माध्यम से तैयारी कर रहे हैं, यानी जिस मोबाइल नंबर से आपने बैच परचेज किया है, यानी रजिस्टर्ड आपका, ये हमारे, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशन कोड ये भी आपको लिख के रख लेना है, हमेशा ये ऑर्गेनाइजेशन कोड मांगेगा। आजाद ऑर्गेनाइजेशन कोड क्या है, आजाद, ए जेड ए डी, ये आपका ऑर्गेनाइजेशन कोड है। क्या है, ए जेड ए डी, आजाद, है ना, आजाद ये आपका ऑर्गेनाइजेशन कोड है, ओ आर जी कोड, चार अंकों का है, ए जेड ए डी। आपको ये डाल के यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन है, वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो देखिए वेरीफाई हो गया। इस पे क्या हो गया, ग्रीन कलर का टिक मार्क लग गया। अब जिस मोबाइल नंबर से आपने बैच परचेज किया हो वो मोबाइल नंबर डालेंगे। मान लीजिए मैं यहाँ पर एक मोबाइल नंबर डाल रहा हूँ, nine two six seven nine eight two five six three zero, है ना। मान लीजिए मोबाइल नंबर डाल के इसको कंटिन्यू करेंगे तो आपके मोबाइल पे जो आपका मोबाइल रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल पे आपको कंटिन्यू करना है। आपको एक ओटीपी आएगा आपके नंबर पे और ये ओटीपी आप डाल देंगे तो आपका बैच ओपन हो जाएगा, है ना। जैसे आप मोबाइल पे करते हैं उसी तरीके से यहाँ पर भी आपको एक ओटीपी आएगा और ये ओटीपी आपको डालना है। जैसे कि ओटीपी आया है, आ, मैं ओटीपी यहाँ पर आ, डाल देता हूँ और इसको वेरीफाई कर देंगे। जैसे ही वेरीफाई करेंगे आपका ओटीपी सही होगा, आपका बैच ओपन हो जाएगा, है ना। बैच ओपन हो जाएगा। जो भी बैच से जुड़े होंगे आप जाएंगे यहाँ पर देखिए स्टोर का ऑप्शन है, ऊपर देखिए स्टोर का ऑप्शन है, यहाँ पे न्यू लिखा हुआ है ना, ऊपर आप देखेंगे सबसे ऊपर स्टोर का ऑप्शन है, ये देखिए ये ऊपर स्टोर का ऑप्शन है।
ये सबसे ऊपर यहाँ पर ये देखिए स्टोर का ऑप्शन है, स्टोर के ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पे बैचेस के ऑप्शन पे नहीं जाना, ये ऑफलाइन बैच के बच्चों के लिए बनाया गया बैचेस का ऑप्शन। आपको स्टोर के ऑप्शन पे जाना है। कहाँ पे जाना है? स्टोर के ऑप्शन पे। यहाँ पर इसको ध्यान से देख लीजिए एक बार फिर से, है ना। जैसे ही आप ऑन करेंगे आपको ये बैचेज वाला सेक्शन आप यहाँ पे चूंकि है नहीं तो आपको यहाँ पे स्टोर वाले सेक्शन पे जाना है। आप स्टोर वाले सेक्शन पे जाएंगे और स्टोर में जो भी बैच आपका होगा वो बैच आपको यहाँ पे शो कर जाएगा और आराम से आप क्लासेस कर सकते हैं, जैसे एप्लीकेशन के माध्यम से Class कर रहे थे, ठीक है। तो ये पूरी प्रक्रिया है। फिर से एक बार मैं आपको बता देता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है। आ, इसको एक बार लॉग आउट करके फिर से मैं लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। आपको आ, जो प्रक्रिया आपको बताई गई है, आपको डालना है क्लास प्लस, गूगल पे आपको टाइप करना है क्लास प्लस वेब, है ना। ये आपका यूआरएल है class plus web dot class plus dot com, web dot class plus app dot com, माफ करिएगा, web dot class plus app dot com slash, ये आपको यूआरएल को आपको क्या करना है, फिर से मैं एक बार दिखा रहा हूँ। यहाँ पे organisation code A Z A D चार अंकों का है, आज़ाद। इसको वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे आप, यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे, ठीक है। जो भी आपका जिस मोबाइल नंबर से आपने कोर्स परचेज किया है नंबर वही डालिएगा, और जैसे ही डालेंगे आपको एक आपके इसी नंबर पे ओटीपी आएगा। और ध्यान रखिएगा आप इसको एक सिंगल डिवाइस पे ही चला सकते हैं, मल्टीपल डिवाइस में चलाएंगे ये लॉग आउट हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से आपको जैसे ही आप इसे करेंगे आपको एक ओटीपी आ जाएगा, आप ओटीपी डालेंगे, इसके बाद आपका बैच ओपन हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो ये पूरी प्रक्रिया है। आप Laptop से या Desktop से भी बैचेस चला सकते हैं। यहाँ पर देखिए स्टोर वाला सेक्शन है, स्टोर वाले सेक्शन पे जाएंगे आपका बैच ऐसे ओपन हो जाएगा। सेम वही तरीका है जैसे आपने ऐप में देखा, कंटेंट में जाएंगे, कंटेंट में आपकी क्लासेस चालू हो जाएंगी, तो कंटेंट में आपकी प्रॉपर क्लासेस चालू हो जाएंगी। तो ये पूरी प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया को आप फॉलो करेंगे और आसानी से आप पूरे बैचेस को चला पाएंगे, ठीक है। निश्चित तौर पे कोई डाउट नहीं होगा, डाउट हो तो यहाँ पे चैट वाला सेक्शन है, फिर से आप पूछ सकते हैं किसी भी तरीके से कोई दिक्कत है। आसानी से आप फिर से बता रहा हूँ, web dot class plus app dot com ये बार सर्च करें गूगल पे, आपको लिंक आ जाएगा। इसके बाद आप जो है ऑर्गेनाइजेशन कोड में आज़ाद डालेंगे, अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, ओटीपी डालेंगे, आपको स्टोर वाले सेक्शन पे जाएंगे। ये स्टोर जहाँ पे न्यू लिखा हुआ है, इस सेक्शन पे जाकर के आपको बैच आपका मिल जाएगा, यदि उस नंबर से आपने बैच परचेज किया होगा, ठीक है बच्चों। चलिए, ये जानकारी मुझे आपको देनी थी, आप शायद समझ गए होंगे, आपकी एक समस्या का समाधान हो गया। शुक्रिया, धन्यवाद।